हाई मैम हाई कैसी हैं आप ठीक हूँ मा सो रही है एक्दम सूपब औरेंजमेंट किया है आपने पीने के लिए थोड़ा पानी मिलेगा क्या ओ थैंक्स मेरे साथ डिनर करने के लिए फिर से एक बार थैंक्स कल से मैं तुम्हें देख नहीं पाऊंगी इसलिए रिस्क लेकर अरेंज किया है क्या मैं स्फिफ आपको शिबा बुला सकता हूँ शिबा आपको शिबा लव यू सो मच क्या हुआ शिबा कुछ नहीं हम दोनों लाइफ लॉंग फ्रेंड रहेंगे ना पता नहीं फिर कब देख पाऊंगा तुम्हें जल्दी खाना खाऊ और निकलो हुआ। शिबा क्या होला ओर बेटी सिबा सिबा बेटी यह जो करना से जड़ा कोच प्रिया कि निए ज़ा देक हो आसटे क्षे जब सी अजब यह उपर के आगे इसने कि अमाय आवाज आरही है। अजब आफ पर के अजब यह उपर क्या गेज नेकि आवाज आ रही है। किसे जानती है क्या वो बैग इसी का है क्या यह आपका है जड़ा देखिए इसे मैं इसे जानता हूँ इसे कहीं तो देखा है मैंने यह बहुत एक फतरना गैं का आदमी है लेकिन यह आपके घर में क्या कर रहा है माँ मैडम मैडम देखिए आप डरिये मत मैं यह सब समझा लूँगा तुम कौन हो और यहां क्यों आए जिसके लिए यह आया था मैं भी उसी के लिए आया था शीवा उपर क्या हो रहा है मेरी माँ आपकी माँ उपर आजाएगी आप जाकर उनको संभालो अरी जाओ मैडम आप तक उस प्रॉड पर भरोसा किया थोड़ी देर मुझ पर भरोसा कर लो अरी जाओ मैडम कुछ नहीं मा कुरसे गिर गए थी आप अबे तक सोई नहीं नहीं बेटा आप सोच अलिए हां आप सोच अलिए हां आप आप गाड़ी निका लिए और साथ में बैक भी ले लीजी प्रॉड बढाने मा आप सोच अलिए यहां का गंदा पानी बगल के गाउं के पीने के पानी से जाकर मिलता है जिसकी वज़ा से वहां के लोगों में बिमारी फैल रही है वहां के पीने का सारा पानी खराब हो चुका है और इसकी वज़ा से वहां के लोगों को बस्ती छोड़कर गाउं खाली करने के लिए प्रेशर दिया जा रहा है सौ परिवार ऐसी स्थिती में कहां जाएंगे और वही अब तक इस मामले में हमारी सरकार ने कोई एक्शन नहीं लिया है आम लोगों ने जिस सरकार को चुना है क्या वही सरकार इन लोगों के लिए कुछ नहीं करने वाली है सरकार के सामने ये एक बहुत ही बड़ा प्रशन है हम इस कच्रे के ढोगरी से निकलने वाले पानी और बीमारियों को जल से जल्द रोकने की कोशिश कर रहे हैं और उस जिगह का मुवायना करने के बाद पता चला है कि इस कच्रे के ठेर से हम पेट्रोल निकाल सकते हैं ऐसा साइंटिस्ट कह रहे है अगर कच्रे से पेट्रोल निकले तो कच्रे वाले तो करोड़ पती बच जाएगे क्या रहे कच्रा निकालने जा रहा है अरे भाई कच्रा तो क्या पैसे के लिए कुछ भी कर सकता हूं मैं हुआ है अपना कंडिशन बता दिया ना बाई बता दिया यह ले चस्मा पहन आपके सामने कैसे पहने असल को तीन महीने में दे देना चाहिए ऑक है बंद्रा दिन पर ब्याद करेक्ट टाइम पर टाइम बेस्ट मत कर जाके साइन कर तोड़ दिया क्या इन लोगों ने परिशान करकर रखा है कितना बल्ग तोड़ेगा रहे तू तो टूटेगा मैं क्या करूं इतना डर है तो बहुत हो गया अगर आपको हिंदी नहीं आती ना तो यह आदमी आपको लू बना देता है क्या देख रहा है हाथ में समान उठाओ और काम शुरू का इडिया इसको जो पैसा दिया नहीं लोटा या इसलिए उसका घरी हड़प लिया ऐसे बहुत टूटता रहा तो आपन रोट प्यारा जाएंगे नमस्ते भाई नमस्ते क्या हो अरे घर पर बहुत काम था दिखाई का बिजी तरे मेरे पिता जी मर गए भाई हां क्या कि पिता जी मर गया कल उन्होंने बहुत ज्यादा पी ली थी नशे में बीडी जलाने के लिए शौड सर्किट होते देख विजली के खंबे पर चड़ गए अच्छा बीडी जलाए कि नहीं हां अधिये खंबी जलाने के अधिये अपना काम देख पिता जी तो गए उपर मुझे नीचे जाना सारा सवान ठीक से इस्तिमाल करें जंग नहीं लगनी चाहिए तो मश्विन के घर आ जाना अरे लास्ट मंधी मैंने वो ट्रेनिंग ली थी यार बहुत बोर है इसको देख पूछो तो सेल्समें बोलत माँ मैं चलता हूं माँ अरे चाचा की दुकान से अधा किलो टमाट ला कर दे ना नहीं मुझे बहुत काम मेरा प्यारा बेटा है ना ला कर दे ना भाई आ क्या है आज सामको ग्राउंड में समी फैनल मैच है अब आ रहे हो ना अबे पहले गा हजार उपिया नहीं तो मैं क इंदा मत करो मैं उनसे पूछ कर बताता हूं अधिये के बताना भाई या जल्दी दो ना यार डानू चलती तो ठीक है लेकिन है पगलिया रुक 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 तुख भाग ला तुम लोग अब से बाच रही सकते हो तुम लोग को बाच रही चोड़ेगा नहीं क्या रहे उसका चेरा देहीं नहीं रा काज लागे वह अरे विक्ति शामाटम तो नेते जाओ विक्ति रु कई रुक आठेव वस्ते हां अरु बाच कुछ नहीं सकता में राहा हूं यू यह नहीं सब्स्क्राइब कान अरो सिर्म पैटार आगा सर ने सबसे पहले किस ने देखा था था एए दूद वाले इसरा आप मुझे कुछ नहीं पता मैं बाल बच्चे वाला आटमी मुझे चोड़ लो प्लीज लिए देखा थाए थोड़ा ने लेट हो गया वेशे दूद का अब अब बारतन बाहर होता है आज नहीं था इसली में अंदर गया अंदर गया तो देखा वह अंदर कितने लोग रहते है वह औरत थी उसका पती था एक नया सिक्यूरिटी गार्ड ज्वाइन किया है कुल मिला कर तीन लोग रहते हैं ठीक है तू साइट में खाड़ा हो जा सारे रूम चेक कर लिए चेक क हां सर पता ही है सर कुछ सबूत आदि लगे है आप लोगों क्या है सर रिश्वत के पैसों से बहुत बड़ी जमीन खरी दिये हैं देख दू क्या है सर हां सर मैं अल्रड़ी धर ही हूं सर ओके सर ओके कि ऐख एक कॉंस्टेबल डीशी सर आने वाले हैं सारे क्राउट को आटा हो यहां से जाँ तो अज़िए सब्सक्राइखत् से को अपती जूआँ जिलों मुझे लगता है यह फून किसी साइको किलर ने किया है सर परशुपती यह सर इन्वेस्टिगेशन में हेल्प करते रहो एक्यूजड कौन है यह मैं डिसाइड करूंगा ओके सर बाहर जो चैनल नाइन वाले हैं उन्हें अंदर भेजो मैडम आपके चैनल को अंदर आना है एक बाइट लेते हैं फिर चलते हैं अब यह बाते हमसे आप क्यों पूछ रहे ह है हाँ हाँ सायर आप मेरा नाम कैसे जानते हैं नेम प्लेट पर लिखा हुआ है वी स्वामी तुम्हारे पिता जी का नाम वेलु स्वामी है क्या है जहां तक हमारा सोचना है यह पारिवारी जखड़ों की वज़े से खून हुआ है अभी इस केस का एफाई यार दर्ज करक पाश्वपती एम्बूलेंस को फोन तरह तरह है हालो आयूश होस्पिटल हमेया हेल्प यह एक सवाथ है ना सॉरी सर्ण नंबर क्या रॉंग नंबर है मैंने तो सई नमर डाल किया है सॉरी सर्ण यह आयूश होस्पिटल है कुछ भी हो ऑस्पिटल तो एना मैं इसा ही पाश्वपती वह जखमी आदमी ऊपर निकल गया अब उससे कोई फाइदा नहीं एम्बूलेंस को छोड़कर समेट्री बुड़ा क्या रे क्या हो गया अरे यार जो भी बन सीरो डाल कर रहा है उसका कॉल यहीं पर आ रहा है अभी पुलिस का फोन था एम्बूलेंस के मैं किसी के लिए अपने आपको नहीं बदलने वाला देखो मैं ऐसा ही रहूंगा और हमेशा की तरह तुम चुब बैठो हलो हर दस मिट में मुझे मैं से जाना चाहिए कितनी बार बोलू मैं यह सॉरी सर वह मैं काम में थोड़ी सी बिजी हो गई थी सर क्या बिजी हो गई तुमारा वर्क ही यही है थार था स्ञक में मुझे मैं से जाना चाहिए ओके और यूर टाइम स्टार्ट्स ना जाओ खाना खाओ जाओ देख फर्स रेडी है मैं मैं दीपक बोल रहा हूँ आप कैसी है हेई हेई कितनी बार बोलू मैं यह हिंदी चैनल रिचार्ज मत किया करो हाँ गर दुबारा इस घर में किसी ने यह सब देखा तुम लोग कभी टीवी नहीं देख पाऊगे इतने सालों से मुंबई में हूँ लेकिन किसी अपने ने मेरी मदद नहीं की अगर आज मैं इतना बड़ा आदमी बना हूँ तो ऐसे नहीं बन गया हूँ बहुत तकलीफ उठाई है बहुत मेहनत भी किये मैंने अगर लोगों को मेरी तरह बनना है तो उन्हें भी मेरी तरह मेहनत करनी पड़ेगी और यह इतना आसान नहीं है तुमारे पिता जी का समय अच्छा था कि मरगे बिचारे वरना उनको अपने हाथों से मार देता मैं उन्हें पता था कि मैं टीवी बगरे पसंद नहीं करता लेकिन नाटक करके मेरे गले बांद दिया तुम्हें तुम एक्ट्रेस हो ये बात मुझे पहले पता नहीं थी अगर मुझे फिल्मे देखने का शौक होता तो मुझे पता चल जाता कि तुम्हेरा बाप कितना बड़ा फ्रॉड था थैंक्स तु एर फादर, दे ग्रेट मॉडल कोर्डिनेटर आज उसकी वज़ा से मैं तुम्हें छेल रहा हूँ ये क्या है आई लव यू का मेसेज आया है ये क्या चल रहा है कौन है ये कुछ नहीं है ये हॉस्पिरल स्टाफ और कुछ नहीं जस्ट इन्फेक्शिएश्ट सारी लड़कियां मुझे पसंद करती है इसमें मैं क्या कर सकता हूं है बुड़ी जी साहब इतनी उमर हो गई तुम्हारी अभी तक डोसा बनाने नहीं आया तुम्हें हुआ हुआ वह शीवा देखो जरा कॉन आया या यह मेल हटिंग फ्रेंड ग्रेट जर्नलिस्ट अंदर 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 आओ जेम्स लिसन दर इस लिमिट फर अवर्रिफिंग क्या समझते हो के तुमसे कोई सवाल नहीं करेगा आई विल रूइन यूर लाइफ आफ पीपल तो दूइट फर मी शॉरी यार थोड़ा लेट हो गई सुबा सुबा एक जगा मड़र हुआ था वहां गई थी दो लोगों का बड़ी बेहरैमी से किसी ने खून किया था यह क्या है सुबा सुबा शुरू हो गया क्या ऐसा कुछ कि अब वह विक्ट्री ना इधर से गुजरेगा जैसे आय मुझे बताना पिश्टले तीन महिने से किराय नहीं दिया है मुझे देखकर वो छुप जाता तो मैं अंदर छिप जाओंगा आप विसल मार देना मैं बाहर आ जाओंगा विसल मारना आता तो है ना अरे यह हुई ना बात पता नहीं इस बुढ़िया को ठीक से दिखेगा भी कि नहीं देखते हैं यह पारिवारिक जगड़ों की वज़े से खून हुआ है पारिवारिक जगड़ा है यह विसल बजाना आता है क्या हो विसल बजाना सीखना है यह देख इधर अब दिखता उसे है रुक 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 रु आपड़ हो खरके लिए और मेरी या क्या बात करते हो क्या लगता है अपर ही मापर शक करिते हो क्या मैं मा तुम जय हो मैं क्या हो कि अपर है जा रहो है माजी चाहूँ जा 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 एक इनेलर का रखा मिली नीरा ए मां एनेलर का रखा है तुने उसे बचाने के लिए ऐसा नाटक किया तो अगर एसे करते रहें तो मैं क्या और देखा आरे यह मां टामाटर उदर लेले जरा सुन तूने बाद्शाबाई से 15,000 उधार लिये हैं क्य नहीं ऐसा तो कुछ नहीं तो मुझसे चुट बोल रहा है तेरे पिताजी ने लोगों से जो कर्जा लिया है उसे चुकाने के लिए मैं आप तक चार घरों के बरतन धो रही हूं अगर तू भी ऐसा करता रहा तो मुझे बरतनी धोने पड़ेंगे अरे मा क्या हो गया है तुमें क्यों सुबा सुबा इतना चिला रही हो देखो तूम चिनता मत करो मैं सब else ठीक है तुम्हें तुम्हें क्या लगता है तुम्हारी बेटी कॉलेज जाती है क्या तुम्हीं बताओ कहा जाती है फिर वो पिछले अपते केवल टीवी वाले लड़के के साथ बीच पर घूम रही थी रमेश्ट ने मुझे बताया सुनो चुप करो खबरदार दुबारा मेरी बेटी के बारे में कुछ गलत कहा तो अच्छा नहीं होगा कुछ बोलो तो ब कैसा लग रहा है अच्छा तो है किसका ओटो है क्या किसका ओटो है अरे यह हमारा ओटो है यह ओटो हमारी जिंदगी में बदलाव लाएगा ओटो चलाकर पैसे कमाने की बाद छोड़ो वो केबल के काम का क्या हो अरे छोड़ो केबल का काम कुई कलेक्टर का काम है गया तो चला गर कितना पैसा कमाता हूं यह देखना तुम हाँ पहले सिक्योरिटी में काम किया फिर केबल में काम करने लगे और अब आटो चलाने लगे इतनी पढ़ाई की है तो कोई जॉब क्यों नहीं तलाश कर लेते तुम अपनी रिस्पोंसबिलिटी कब समझोगे तुम हलो कहा हो तुम मैं चर्च के बाहर हूं और किट सन अंदर प्रे कर रहा है चर्च में लेकिन बगल से तो कुछ औरी आवाज आ रही है कौने वा जूट मत बोलो कहा हो तुम आइम अट दे चर्च डैमिट हाँ डैमिट शीबा मैं तुम्हें इंसे इंट्रडूस करवाना चांद हूँ हाई आम जैम्स शीबा मेडिकल टूरिज्म कर रहा है हालो अभी दस मिनिट के बाद सर का फोन आएगा तो कहना मैं अभी आई हूँ अगर मुझसे बात करनी है कहेंगे तो कहना मैं नहा रही हूँ अगर दुबारा दस मिनिट के बाद फोन करेंगे तो कहना मैं सो रही हूँ ठीक है मालकेन तुम आज तुमने क्या प्रे किया? एक विक्टरी नाम का बैट्समेन है, सूपर बैट्समेन है, वो बिमार होना चाहिए, ऐसा प्रे किया तुम्हारी टीम जीत जाए, ये प्रे करना चाहिए था अपनी खुशी के लिए दूसरों की खुशी बिगाडने के लिए प्रे करना गलत बात है तुम हार्ड वर्क करो जित तुम्हारी होगी हलो, कैसा लग रहा है मेरा लुक सत्या, वो जो मर्डर हुआ है मुझे नहीं लगता फैमिली इशूस की वज़े से हुआ लगता है जरूर उस साइको किलर नहीं ये खून किया होगा देखो मालनी, इस खून वाले केस को लेकर होम मिनिस्टर काफी फजियत कर रहे है अगर हमने कहा कि ये साइको किलर का काम है तो कहानी खत्म इसलिए तुमने ये बता दिया कि ये फैमिली इशू था कुछ और भी तो बता सकते थे ना जिसकी डेथ हुए उसका बेटा फॉरण में रहता है उसको इंफार्म करने के लिए हमने उसका नमबर ढूला और उसे फोन करके इंफार्म करने की कोशिश भी की लेकिन फोन कट कर दिया उसने दुबारा फोन किया, तो फोन सुच आफ तो सोच लो, इनके लिए कितना प्यार उसके मन में होगा इसलिए मैंने पारिवारी जगडे का नाम दे दिया ताकि वो निउस सिल कर भागा चला है इतना ही रहे उस घर में रहने वाले तीन सदस्से हैं लेकिन वहाँ बॉड़ी में लिए सिर्फ दो लोगों की जल्द ही जॉइन हुआ सिक्यूर्टी मिसिंग मुझे सिक्यूर्टी वाले के हूँ पर डाउट है इनकेस अगर मेरा डाउट सही है तो सिक्यूर्टी वाला जरूर आएगा कि अपने दिल पर लेता है वो सैको किलर बन जाता है तो बता है कि अपने आपको समझती क्या हो आप खुद तो घर पे रहती नहीं हो और आपका बेटा मुझे देखकर भाग जाताने हैं नहीं मुथ्टू का यह यह मोणि काम करके पैसा कमाती हो ना तो घ्राइद का मनी करता क्या नहीं वो मेरे पास अभी 12 रुपे हैं लेकिन वो भी मैंने मुझ यह अगले मेने की पागारैट इडवांस में लिए मुझे पागार बराबर नही लिता तो इस में कभाइश करो मुझे तुमारी परिशानी की कहानी नहीं सुन्धी Yaiya मेरी भी बहुत परिशानी आयए ज़ल से जब बात के पैसों करो सब कुछ तुमने च्छिनन्य है तो क्या करेंगी कुसे ऒापस करो से अपना मूं ठीक तरीके से काम करता तो मुझे ये तकलिफ नहीं उठानी पड़ती मैच बहुत जबर्दस था है चलो भई कल मिलते हैं निकलो ना मा खाना क्या बनाया है क्या रे तेरी मा काम पर जाकर इतनी तकलिफ उठाती है तुझे इसका जरा भी है इससास नहीं तुसे सिर्फ दो साल चोटा है वो वेलू काम करके पैसा कमा के अपनी बहल की शादी करवाई और दस तोले का सोना भी दिया उसने और तू है जो काम नहीं करता अच्छा छोड़ तूने जो आटो लिया है वो ठीक से चलाना चाहिए ना पर वो भी नहीं छोटे बच्चों की वो भी उसने चीने अब बस में चाने के लिए भी मेरे पास पैसे नहीं है तो क्या होगी अमा थोड़ा शांत रहो ना पैसा आजाएगा आएगा तेरे पिताची छट फाड कर देंगे हाँ मेरे पिताची छट फाड कर पैसे भेजेंगे और तुम वह सारे समिट ले नहीं टीवी है लेकिन चलेगी नहीं खाट है लेकिन सो नहीं सकते इजी चेर है लेकिन बैट नहीं सकते तू चाहे तो ये सब ठीक कर सकता है लेकिन करेगा नहीं तुझे बोलकर क्या फाइदा है तु तो अपने बाप का ही बेटा बिट्री की मां सीरियल जालू हो गया है हाँ आती हूं सीरियल देखने के लिए टाइम पर पहुंचाओगी मुझे टाइम पास करने के लिए यही एक साधने और मैं क्या करूँ चल कि अधिया कि अधिया कि अधिया कि अभी जो नियूज मिली है उसके मुताबिक खून हुआ है वो साइको किलर नहीं किया है अधिया देखना वो साइको एक दिन तुमारा गला भी दबाने आएगा मेरी मां के हाथों से पैसे चीने न अभी बताता हूं डिसे सत्यारे निउस है है अधिया मैंने कुछ नहीं किया होगा अधिया तुम्हें ये सब चाहिए मुझे टीवी सीरियल देखने से रोक रहा था सीरियल देखने के बचाए आड दिखाके दिमाग खराब कर देते हैं यह लोग अधिया लेट रहा है नहीं प्रोड़क्त लॉंच है मुझे तुम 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 पैसा नहीं है यह लो यह रख लो कितनी बार बताओ मैं इन्फोसिस ट्रेनिंग की मैंगर हूं बहुत आग़ बात करती हूं अहीं मैडम आओ बेटा अभी तक उस घर के लिए कोई किरायदा नहीं आया क्या अभी तक तो कोई नहीं आया मैडम लोग देखके चले जाते हैं पर इस घर का जो ब्रोकर है वह बहुत अच्छा इंसान है अब कैसी हूं मा मैं ठीक हूं किस टन पढ़ाई कैसी चल रही है आज मैच है घर जल्दी जाना है मुझे हाँ चलती जाएंगे क्या भी थी जब भी तुम्हें देखती हूं तुम्हारे चेरे पे गुस्सा रहता है क्या बात हो गई है वो एक दिन भी हम लोगों को यहां रहने नहीं देंगे और घर पर भी शांती नहीं है रोज रोज परिशानी जहलनी पढ़ती है इन सब की वज़ा तुम्हारा पती है मम्मी मम्मी चलो न चलते हैं किटसन बाहर जाकर वेट करो श्रीबा मेरा गुस्स अपने बच्चे पे क्यों उतार रही हो मैं एक जर्नलिस्ट बनना चाहती थी क्या वो गलत था अगर मुझे मर्जी से पढ़ने देते तो आज मेरी यहालत नहीं होती एक बात साफ कहती हूं मा जैसा पिता मुझे मिला है वैसा पिता किसी को भी ना मिले तुम्हारा ये कैमरा लेकर घुमना मुझे बिल्कुल पसंद नहीं तुम जैसी लड़कियों को कैमरे के पीछे नहीं बलकि हमेशा कैमरे के आगे की तरफ होना चाहिए ताकि तुम्हें सही एक्सपूजन मिल सके तुम चींता मत करो बैटी नित्या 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 कितनी बार बुलाना पड़ेगा तुम्हें हजार बात तुमसे कहा है काम के वक्त फोन पर बात मत किया करो मेरे सामने मा तुझे दस बार पुकार रही है, तो मेरे पीट पीछे, तुम क्या करती होगी? शीबा, जाने दे मत डाट, नित्या जरो बैग ला कर देना तुम ही इसे सर पर चड़ाती हो जाने दो, नित्या, शीबा को कवर दे दो कैमरे को ठीक करने के लिए कही जगहों पे दिया लेकिन इसके स्पेर स्पार्ट्स नहीं मिल रहे थे थेंक यू मा माइक को हाथ मत लगाना नहीं दूगा माइक नहीं दूगा मेरे पर हाथ उड़ाया अब देख क्या करता हूँ छोड़ोंगा नहीं अरे क्या है ये फुटबॉल खेलने वाली जर्सी है ये और तू ये लेकर चला आया अरे ये खरीद कर थोड़ी न लाया होगा फुटबॉल टीम प्लियर से भीक मांग कर लाया होगा तुमने मुझे हजार रुपया दिया उससे टी-शर्ट कर दोंगा क्या है ये जो हजार रुपया दिया उसका ताना मार रहा है क्या है ये भाई इसको पैसे दे दे हम लोग चलते हैं मैं नहीं दूंगा क्या हुआ हजार रुपया दिया तो ये मुझे ताना मार रहा है इसको और पैसे दे दे हम लग निकलते हैं चल निकल कैसी बाते कर रहा है मैंने तेरे लिए पैसे जमा किया और तू मेरा ही जेब खाली करवाने के पीछे पड़ा है चल जा तू खेले ना खेले कोई फरक न क्या है। मैं जिससे शादी करना चाहती हूँ वो थोड़ा उंचा हो और थोड़ा कलरफुल भी नॉर्मल गोरा हो तो भी चलेगा हें तुशादी करके क्या कर लेगी हां एक के साथ ही पूरी जिन्दगी गुजारेगी क्या मुझे तो यह शादीवादी बिल्कुल भी पसंद नहीं है मुझे पूरा बरोसा है एक तिन तुम शादीश सरूर करोगी सच में नहीं करूंगी लाव यू बीबी लाव यू जू हाई शिबा हाई हेई फोटाग्रफर एक हमारी भी फोटो कीच लो ओ शो लोक शिबा तुम्हारे लिए अक्टिंग का बहुत अच्छा मौका है एक्शन हमारी शादी नहीं हो सकती बीरू कमिंग फॉरवाद तो मैं वो करूंगा जो मजनू ने लैला के लिए किया था इमोशन रोमियो ने जुलिएट के लिए किया था थोड़ा सा और एमोशन क्या किया था सुसाइड सुसाइड इस तरह से एक थुवारी आउट हो गया है अब हुपनी छेलगे आ रहे है हमें पुरी उम्मीद है को बहुत अच्छा खे देंगे और अपने टीम को सहारा देंगे इस तरह से एक और सिक्स मारा उसने अपने खेल रहे हैं बिल्कुल भूमे हुए है बैटिंग के लगाता है और सिक्स मैं दीपक बात कर रहूं इस तरफ दिखी मैम इस तरफ स्टेट फॉर्वर्ट आपसे मुझे कुछ बात करनी थी मैं तुमसे बात क्यों करूंगी मुझे बात नहीं करनी है फोन रखो इस तरीके से विक्री खेल रहे हैं लगता है कि टीम की जीत निशित है और एक बार फेंग बार फेंग बार आखरी बॉल क्या मा ऐसे क्या देख रही हो हावा सुन रही हो ना हमारे टीम जीत गई है जैसा मैंने बोला दरा जीत कर आया है जो जीत कर आया है उसे घर में क्या चावल बनेंगे चाल है पाटी जाले को कि अधित कि भुद्द में मेरी लिएskla ने ले उससे पहले होने कर रही हो मैं पहले ही इतनी परेशानी सागुजर रहा हूं इलिए खाने के वहान दे है ओंपर से तुम्हें अपने साथ मेरे घर आओ थोड़ी ते रिशान रहों मैं सोचकर तुम्हें ब तो मेरे घर वालों को शायर मुझे पर डाउट है तुम कुछ भी करो मुझे यहां से लेकर जाओ मेरी बात समझने की कोशिश कुछ नहीं समझा है तुम बस यहां चल दिया और मुझे लेकर जाओ पर ना मैं ससाइक कर लोंगी क्या हुआ भाई तुम उदास के हो गया किसका फोन दायार कि अधिश्ट अधिश्ट कहां न मत्रों पता है सब कुछ जो भी बाते हैं बाद में करेंगे अभी चल यहां से आज़ा है आ यह भी ले यह क्या तुम पहले यहां से चलों चलो बेटी अरे है इंद्ला चलो तुम ज़ाहु मेरे बेटी के खुश्री सब कुछ है मेरे लिए इसे लेके जाओ अच्छे से रखना है इसे जाओ लुट मॉर्निंग सर् क्या रे यह कल ड्रैस पहन कर आया है आज बड़े है क्या मफटी है सर आपने तुरंट आने के लिए कहा था इसलिए ऐसे चला है तो किसी के मैयत में आया है क्या और उस मर्डर केस का क्या हुआ सर उस केस में अभी तक कोई क्लू नहीं मिल पाया तो फिर सर वो खुनी कोई भी एविडेंस छोड़े बिना एक के बाद एक खुन पफेक्टली कर रहा है यहां तुम उसकी तारीफ करने आये हो क्या तो फिर इस डिपार्टमेंट में काम ही क्यों कर रहे हो तुम कब पकड़ोगो उसे यह बताओ सर मैं ढूंड रहा हूं उसे बहुत जल्द पकड़ोगा तब तक मुझे डिस्टर्ब मत कीजे मुझे बहुत सारा काम है जब मैं उसे पकड़ोगा उसके साथ हाजिर हो जाऊंगा कौन है रही यह ऐसे आया है और बिना इज़्जत दिये चला गया तो फिर मैं मंत्री बनके क्यों बैठा हुआ हूँ है कि एसे खाली हाद क्यों चलिया आ रही हो दूत का गिलाज अच्छा तुम्हारा ओटो का है आपने इस आपसे मैनेज कर लूगा तुम उन सबकी चिंता मत करो मैं चिंता ना करो तुमने तो 10 पैंक में 10 करोड रुपे जमा करके रखे हैं यह सोचकर तुमने मुझसे शादी की है क्या तुमने करोडों रुपे जमा करके रखे हैं, यह सोचकर मैं तुम्हारे पास नहीं आई हूँ, विक्ट्री, अपने माबाप को छोड़कर तुम्हारे साथ अपनी जिंदे की बिताने आई हूँ, अरे यार मैं तो मजाग कर रहा था, क्यों तुम इस बात को सिरियस ली ले र या बाई, सिर्फ बैट पकड़कर बैठे हो, अगर मुझे दोगे तो मैं खेल हूँगा ना, चल जा, यह कुछ काम का नहीं है यार, भाई, बस पांच लाख रुपे हो जाए ना तो सारा प्रॉब्लम सॉल, भाई और समुधरन का करजा चुट जाए ना, तो उसके बाद म पागलों जैसी बात मत कर, आजकल 15,000 की नौकरे में कोई दांत भी नहीं घिस सकता है, कुछ तो बड़ा हाथ मार नहीं होगा यार, यार विक्टरी, अपने भाई के पास कितना पैसा तुम्हें देखा है न, उसके पैसा कहां से है, रियल इस्टेट, घर का ब्रोकरेज, ट अलिकरन में एक जगे कचरे का धेर है, वहां बहुत सारे पुराने सामार यूहीं पड़े रहते, अगर हम उन्हें बेच दे, तो हमें बड़ी आसानी से काफी पैसा मिल सकता है, वो सुधाकर है न, ये करके अभी दुबई में है, वो सब ठीक है, लेकिन अंदर कैसे जाए हलो, अपने वेडरूम के बाहर के टेबल पर एक जोसेफ नम का विजिटिंग कार्ट होगा, जबर वो नमबर देखकर बताओ तो, फ़ल ड़िट, पड़ो, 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 जेम्स, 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 मैं तुम्हें पसंद नहीं हूँ, एसा मत कहो, मुझसे नाराज होकर मुझे अवाइड मत करो, प्लीज, मैं ये बड़ाश नहीं कर पाऊंगी, आल लव यू जेम्स, वनस पॉर, वनस पॉर, आल लव यू सो मच, तुम मुझे पूरे के पूरे चाहिए, ठीक, ठीक है, आइंदा तुम ऐसा मत करना, जाओ, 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 जोसेफ का नमबर यहां नहीं है, नो प्राब्लम, नो प्राब्लम, बए-बए, वेट्री? जाओ, जाओ, कोईकर मच,-बढ़कर प्राब्लम, प्रफिज दीक, खाविश के जाओ, विट्री, आइशा मनि पॉड़ा मिस बतातों है, त भ्रेशक की दलीट से जाओ, भॉ्तूल आदीट लाग धि दज़ीक्शक करेंगे पागल हो जैसी बात में करो पैसों के लिए लोग बात पता नहीं क्या क्या करते हैं और ये तो एक खून ही है इसको पकड़वाने पर 2 लाग में लेगा फिर तु इस काम के लिए इंकार क्यों कर रहा है तु भी पागल है करता है मुझे एक लग 20,000 रुपिया एए एक लाग 80,000 हो चुका है कब ले कबोल एए एए तीन महिने में तेरा पैसर तेरे पास आजाएगा एए तीन दिन अगर पैसर नहीं मिले तो सोच लेना अब ही चलते हैं चलो रहे अरे कौन है यह लोग तुझे गारी देके चले उतनी डिवांड है जी मुझे जो करनाता मैंने कह दिया बात में आपकी वर्जी अरे खाटी है यह काम एक साल पहले कर लेने चाहिते है पर अब अकल आई है चलो तुम कहरे तुम ऐसे रख लेता हूं अंदर आओ क्या बाच्छा भाई गाउं से इतना दूर ऐसा घर बनाऊंगे तो भाड़ोत्री के लिए कौन आएगा यह क्या बखवास कर रहा है चेनरी के करीब कहका है चंगल पट्टा में घर बनाकर बेचने कैसे माना है विक्ट्री मैं कस्टमर के साथ कैसे डील करता हूं तो उस बात पर ध्यान रखना जैसे कस्टमर अंदर आए तो पहले दर्वाजे से लेकर आखरी दर्वाजा सब कोल तो सारी खिड़किया खोल फटा फटा फट पूरी हवा अंदर आएगी इस एरिया में इस फेसिलिटी क इतने कम किराये पर नहीं मिलेंगे ऐसा बोलना है थोड़ा जोड़ से बहो अब देखो विक्ट्री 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 हमें कॉनसी यहाब होगी यह क्या है अरे वह इस घर की नौकराणी है ऐन ने इसको इस तरह कबड खोल के चोड़ी करते लिए कई बा अगर रात में उस कबड को खोला जाए और उसके अंदर देखा जाए तो हाँ कम से कम 20 लाख रुपए मिलें दूसरे का पैसा आमी क्यों चाहिए भाई याला हरे मैं तो सिर्फ मजाग कर रहा था यार पाटी का फोन है सैर आई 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 सैर यह है यहां का सबसे बड़ा हॉल किया टैज बात्रूम उदर बैट्रूम उसके पूजा करूं उसके बगल में कॉमन बात्रूम विक्ट्री आप लोग आई ना यह ओम सी ग्राउंड के तरह बहुत बड़ा किचन और यह स्विच यह पाइप पानी नहीं आ रहा यह फैन हां लगता है इसमें पानी नहीं आ रहा है सर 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 ब्यास पर लिए पैसे की वज़े से एक नौजवान ने खुदकुशी कर ली ठीक है कल शाम को मैं महां पर आ जाओंगा ओके और भाई कहा रहा हूं ब्यास देने के लिए पैसे यह तो फिर ब्यास लेती क्यों है ब्यास के पैसे वह सूल देवे किती मेहनत लगती है पता है आज उसकी अच्छी क्लास ली वैलो भाई ने दिया कसके उसको तीन दिन में पैसा देगा ऐसा बोला भाई उदास दिख रहा हो गजा के हाँ से स्लीप हुआ मली का नंबर लेक अगर रखा वह बीच में किसी कमीने ने मुझे पता बेनी चला और मेरे फॉन चे नंबर लेकर साइकल गैप के अंदर ले जाकर आटो पार्क कर दिया है सब लग फॉन नीचे रखो करो अगर मली ने जो नंबर दी उस पे फोन करो तो तेरा फोन है क्या? तेरा है? तेरा है.. नई माई? तेरा है? मल्ली ते जो बहए सिटिंग किया और तुसकी उपर नज़ टागई है? शक्त हाज में अज़की पहले ही शक्त हाने है मेरे खुलाब खड़ा हो रहा है बाई देखो तुने मुझ पे हाग भाय है ना अब देख क्या करता हूँ मेरी सथ नटक करेगा तुझे मैं जाएगा कहा बाट के तेरी तो अब जोस दिखाना था तब तो दिखा नहीं अब जोसने किया थिखाके शांदार लतको शांदार न को शांदार करप तुझे मैं धरूँ चुगा नहीं मॉर्जभा जोसने किया शांदार सेर सेर कौन थी वह फोन पर कौन थी कौन तो पहर में जब आपने नंबर लेने के लिए फोन किया था तब आप से कौन लड़की बात कर रही थी क्यों जानना चाहती हो तुम वो मेरा पॉस ना लाए उसमें टांग मतड़ा हो एक गैर लड़की आफ से आई लव यू कहेगी और मैं चुपचाप बैठोंगी मैं तुम्हारी भीवी हूं भीवी हूं देखो मैं कहा जा रहा हूं मैं क्या कर रहा हूं यह सब तुम्हें अपडेट नहीं कर सकता मैं समझ गे ना क्यूं मुझे हक नहीं है मैं कुछ भी नहीं पूछू कुछ भी मत पूछो यूर नॉट माइव वाइफ, you are just a public face. और हाँ, साथ सालों से तुम्हें जेल रहा हूँ. अब और नहीं जेलना चाहता. समझ गए? और नहीं जेलना चाहता. मैं तुम्हारी बीवी नहीं हूँ. सिर्फ नाम की बीवी, नाम की वाइफ. मैं सिर्फ तुम्हारी नाम की बीवी हूँ. शायद इसने तुमने कभी. मेरी इज़त की ही नहीं, लेकिन मैं भी एक इनसान हूँ. माइ मादर, शीज बेडरेडन. मुझे भी लगता है कि मैं अपनी मा के देखभाल अच्छे तरीके से करूँ. लेकिन इसके लिए भी मुझे तुम्हारी परमिशन लेनी पड़ती है. मैं अपने मन से हस नहीं सकती, किसी से बात नहीं कर सकती. पता नहीं मैंने क्या पाप किये. शादी के बाद सिर्फ दो साल, दो साल मैंने तुम्हारे साथ चैन की जिन्दगी जी है. पिछले आठ साल में एक बार, एक बार में तुम्हें मुझे से प्यार से बात की है, या मुझे बाहर ले जाकर मेरी मन पसंद चीज दी है. शुप, करो. क्या चिल ला रही हो तुम? देखो, यह देखो, देखो, अच्छी तरह से देखो, अगर मैं तुम्हें बाहर लेकर के गया, तो लोग मेरा मजा को आएंगे, बाहर घूमने जाना है, बाहर घूमने. मैं तो यह सब परताश नहीं कर सकती, तेरी चागा कर मैं होती न, तो चल हट बोलकर छोड़ देती, तू एक बार हाथ बोलके देख, तेरे हस्बन के खिलाफ मैगजीन का कवर पेज बनवाऊंगी मैं, और लिखोंगी कि दहेज के लिए यह अपनी वाइफ को टॉचर करता रहता है, ऐसे जीने से तो अच्छा है कि तू उससे डिवोस ले ले, छोड़ देना उसे, मैं अक्येली होती तो बात अलग थी, लेकिन डिवोस लेकर मैं किट्सन को लेकर कहां चाओंगी, तू क्या अनाथ है, तेरे माबाप नहीं है, उससे डिवोस दे और बच्चे को ल बात करके चला जाओंगा ना, नहीं, यह मेरे फ्रेंड का घर है, मैं सिल्समेन बन कर आओंगा, मेरे पास एक प्रोड़क्ट तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे, जड़ा देखना कौन है, हाई मैडम, कौन है वहाँ, टे एंसी शॉप से आया हूं मैडम, कुछ नहीं चाहिए, बाब, आप जाहिए, बॉड़ी को स्लिम करने के लिए एक पेल्ट भी है, वेजटेबल कट करने के लिए वेजटेबल कटर भी है, कौफी बनाने के लिए कौफी मेकर है, और चपाती बनाने के लिए चपाती मेकर, इंसे बात करने लग जाओ ना, तो अपना मुझे लगा था मैंने इसे खो दिया तुम्हारे पास कैसे आया थैंक यू आप फोटो खिचती है ना रिली यू वरी टैलेंटेड मैम फिल्मी बाते मत करो तेखिये फिल्मी बाते नहीं कर रहा हूं शीबा चाय तयार है आकर ले जाओ तो ठीके मैम आपको फोन करूंगा च को को क्या वरी जाओवा कर दो पहुझे अाया तो प्यू जा झालाखवा आपको वरी यू खिटे व़ंगा प्यू जाओवा खिए होग कर दो का दो खिखिया जाब को तो खिया ले बाते मैं अजाब दो जा दो को डॉक्टर कोमाक्षी सुंद्रम कोमाक्षी सुंद्रम हो गई योके लिखने के लिए अच्छा है क्यों प्रीया से गई आप से मिलने आई हूँ जब से पैदा हूई हो ऊंकल नहीं देखा मजाक मत कीजिये न हांकल ठीक है नहीं करूंगा पिटा जी ही नहीं अथा बाबी ने कुला किया ऐसा कुछ आउपलियान देता रहता है। हर 10 मिनिट में मुझे फोन पर मेसेज पर िवेजने को कहता है। फोन करके आई लव यू कहने को कहता है। हाँ एजु सब्सक्राइब इतनती से पर जो सुषर्ण करता है। मैं नहीं करता है। क्या नाम है उसका। जेम्स। अफिस कहा है तुम्हारा निलांगरे ठीक है तुम जाओ जाओ डरो मत मैं आता हूँ ठीक है अंकल मैं होना डरने के ज़ुरत नहीं है जैम्स की रास दीला लिखकर फार दूंगा उसको मैं है अगर अगर आपके साथ कॉफी शॉप पीनी है अगर आपको चन्नाई में प्रॉबलम है तो महाबली पुरें में अच्छी कॉफी शॉप पे वहाँ चले नहीं मैं नहीं आ सकती एक दिन अब ज़रूर आएंगी मुझे पता है ओ सॉरी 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 कि यह कहां गायब हो गए थे तुम जा जल्दी से उट्टो लेकर आओ कि आप पेशन के कौन है उनको पहले भी ऐसा कभी हुआ था क्या नहीं सर उनके हाट में दो ब्लॉक है घबराने की जरूत नहीं है एक छोटी सी सरजरी करनी पड़ेगी आप पेशन उनका नाम बताईए और ताठ हजार उपए कैश काउंटर पे जमा करवा दीजें साथ हजार उपए खल सुबर दस बज़े तक जमा करवा देंगे तो भी चलेगा तब तक उनको अबजर्वेशन में रख देते हैं तुम चाहों तो साथ में रह सकते हैं इतने पैसे कहां से ल कि हां बोल विक्टरी अरे यार कहा हैं तु यार ऑफिस से निकला हूं अभी घर जा रहा हूं अरे मा की तब यह ठीक नहीं है यहां सुखम होस्पिटल में अडमिट किया है तु यहां आ सकता है क्या ए यह तु क्या भूल रहा है तु फोन रख मैं 10 मिट में पहुंशता हेलो मिस्टर विक्टरी और यू जब भी मैं तरी को फोन करता हूं तो क्राइब हो जाता है ठीक है लरके लोगों को बेजता हूं उनके आज से पैसे भी जुआ देना ओके भाई ज़रा मेरी बात सुना मेरी मां की तबियत खराब है यहां सुखम होस्पिटल में उनको एड प्रूरत है अगर आप साथ हजार मुझे देते हैं तो मैं आपका सारा पैसे एक साथ हजार रुपए को एक आइडिया देता हूं तू कहीं से साथ हजार रुपए का इंतिजाम करोर ला के मेरे को दे दे वरना तेरी मा का ऑपरेशन सुबह नहीं हो पाएगा समझा तेरा ऑ चल मेरे साथ बताता हूं चल बैट भाई मेरे पास सिर्फ दस हजार रुपए थे एटियम से निकाल के लाया यह रख ले पचास हजार दो हजार तो मेरे पास भी हैं दे दूँ क्या तुझे पहले बोला चाहिया था ना रख फोन आ रहा है एक मिनेट रूख हलो बाद में मिलता हूं मेरे पास बिरियानी खाने के पैसे नहीं है इसलिए दस रुपए के बिस्कुट खा रहा हूं तू भी नए या मैं चलता हूँ जो भी होगा मुझे फोन करना चलता हूँ चल ठीक है चिन्नई के त्रीवल्लि केन में सतर साल के बुड़े आद्मी पर बुरी तरह से वार किया गया है उस बुड़े आद्मी को सुगं हॉस्पिटल में एमिट किया है लोगो का कहना है कि यह काम्भी साइको किलर का ही लगता है चिन्नई में पिछले दो महिनों में बार ऐसे लोगों को मार कर घायल किया गया है किसने किया ये सब और खास बात ये है कि ये घटना सिर्फ बुजर्गों के साथ ही हो रही है इसके पिछे क्या वज़ाओ सकती है पुलिस डिपार्टमेंट के एक्षन ले रही है परश्वपती सर चैनल नाइन वालों को अंदर बेज़ सिर्फ आप अंदर आए तुम सब दूब चलो पिछे चलो पिछे यह हमारे साथ बहुत अन्या हो रहा है सिर्फ चैनल नाइन वाले को यह अंदर बुला जाता है हम लोग क्या देखने में रिपोर्टर नहीं लगते है हुआ मैं यार समझ में यह लेंग नगे अंदर डाड़ी वाड़ी सेफ करो चेहरे पर बढ़िया से मेक अप करो कमर तक बाल रखो चूड़ी पेन लो जाकर बोलो मैं कमें सैर ऐसे नजाकत में बोलेगा तो अंदर ले लेंगे तुझे कोशिश करके देख ले तू तू अ तक औरत को देखकर पिखल जाते हैं तुम ले क्यों खड़े हो यहां पे जाओ यहां से नाइन नीज देखो और अपना नीज बनाओ जाओ जल्दी जाओ सर अब पेशन्ट कैसा है पहले तुम समेट्री वैन को फोन करो परशोपती सर बॉड़ी पोस्ट मॉटम में भेज़ दो या सर उसके बाद पोस्ट मॉटम रिपोर्ट ऑफिस में फैक्ट से दो और वो प्रेस वालों को बाहर भेज़ दो ठीके सर अब इतनी दूर आ गई है तो कार में क्यों बैठी है अंदर आ जाई है कि तो फिर इतनी दूर कहा आई हूं आप मैं तुम्हें थैंक्स बोलने अइध उचलती तो अंदर आकर थैंक्स बोल सकती हो दीपक यह हमारी लास्ट मीटिंग होगी इसके बाद हम कभी नहीं मिलें क्यों क्या हो गया मैं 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 एक जरूरी बात बोली थी समझ में यारा कैसे को कॉफी शॉप के वाश्रूम के कांच के पीछे मैंने पेपर में कुछ लिखकर रखा है आप पढ़ लेजेगा कि अजल क्या हम तर रखा हैे वजेग एक जरूर यारे शे Heightsर एगो वाल चुझे, वाल तो हुआ पाल कि वाल शोल मैं? व… वाल वाल अगर इस चेहरे को लेकर बाहर गया तो लोग मेरा मजाक उड़ाएंगे कहां जा रही हो है मैंने पूछा कहां जा रही हो मालिनी के घर जा रही हूँ हेई वाट इनों से पहना नहीं था इसलिए ट्राइ किया अब तुम ऐसे ही रहो यह तुम पर अच्छा लग रहा है लॉंग ड्राइफर जाने का मन कर रहा है यू वाट मी तु काम विधियू लो नो इशुज मैं जा कर आती हूँ हाई हाई ये लो ये क्या है तुम बाइक पर बैठोगी इसलिए प्रेस पर बान देना माजी का इलाज कराने के लिए तुम इतने पैसे कहां से लाए थे हाई मैं तुमसे ही पूछ रही हूं तुम्हारी चैन गिरवी रखकर हॉस्पिटल का पैसा भर है तो क्या हुआ अच्छा है बस यहीं एक काम बागी था वह भी तुमने कर दिया मा के इलाज के लिए चैन लिए ना तुम ज्यादा चिंता मत करो अगले मैंने चुड़ा कर दे द कल सुभा तक चैन कहां से आ जाएगी 50,000 इतनी जल्दी में कहां से लाओंगा मैं 50,000 मैं गिरवी रखा मैं नहीं जानती तुम कहां जाओगे कैसे लाओगे लेकिन मेरी चैन मुझे कल तक चाहिए और अगर नहीं लाए तो मैं कल सुभा ही अपनी मा के घर वापस चली पहले जाकर चेन चुड़ाओ उसके बाद मुझे ये प्यार दिखाना सासुमा आप गलत मत समझना मुझे मैं यह सब उसके अच्छे के लिए कर रही हूं शायद मेरी बातों से उसे जिम्यदारी का हैसास हो जाए हाँ शायद तुम्हारी बातों से सुधर जाए मैंने जो मेडिसिन दी हैं 30 डेस तक कंटीनू खाते रो तुम्हारा इस्ट्रेस जरूर कम होगा सच मुझ कम होगा क्या हंडेट पसें इटिल वर्क आउट हम बैद वे जो लकेर खीची है कभी पार नहीं कर दो फिर बस कल और मैं चन्नई में रुकूंगा उसके बाद मुझे मलेशिय जाना है तुम तो दस्दिन रहने वाले थे ना वीज़ा एक अफ़ते बाद मिलने वाला था लेकिन उजल्दी मिल किया तो जाना पड़ेगा ओ वैसे क्या मैं आपके साथ एक बार डिनर कर सकता हूं बहुत मुश्किल है दीपक मैं रात को बाहर नहीं निकल सकती मैंने आज तक आपको फोर्स नहीं किया है अगर आप सोचें कि तो जरूर हो पाएगा कोशिश तो करनी पड़ेगी न अगर कुछ कहना है तो मिरर के थेली आपके सब्सक्राइब भीजिस सम्टैक्ष तो अजिकित नहीं कि थेल्लेंड़ेग्डनड़ने सेय्ड़ कर दो पर है एँ मिरसी तो कि तो उतरिसा देसे कर दोंड़ेग्स कहां हुआ तो आपके साथ स्टे बाहर्ड़ेने साथ तो तो एदिस बाहरा है तो एज़ा प्रिया है दो हेलो कितनी बार का आए घर पर फोन मत किया करो तुम्हें ज़रा भी अकल नहीं है आप फैमिली मैं रखो फोन हैंसम होने का यह नुकसान है मैंने आज तक आपको फोर्स नहीं किया है अगर आप सोचें कि तो जरूर हो पाएगा कोशिश तो करनी पड़ेगी न तेरे पिताजी का कर चुकाने के लिए चार घर के बरतन मांचती हूं अगर तू भी करजा लेता रहा तो मैं बरतन ही मांचती रहूंगी मुझे कुछ नहीं बता लेकिन कल सुपे तक मुझे मुझे मिरी चेन वापस चाहिए तोरी पैसा विठी और तो याद रहत ना अरे भाई अगर पांच लाक रुपए मिल जाये ना कितना पांच लाक रुपए इस एरिया में हम चोरी भी करेंगे ना तो भी नहीं मिलने वाले अगर किसी रात को उसके घर का कबड खोले तो 20 लाक से कम नहीं मिलेगा 20 लाक तो कम से कम निकलेगा 20 लाक सोच लो 20 लाक 20 लाक हें शीबा ये क्या अपना सारा सामान पैक कर रही हो ओ आज शाम को मुंबई जा रही हूं एक अर्जन मीटिंग है दो दिन में वापस आजाओंगी अलमेक टी हूं आज शाम को जा रही हो हां मालेनी इफ ये डोंट माइंड आज जात में तुम्हारा घर यूज कर लूं क्यों वो मेरी पुराने फोटोज रियर्रेंज करने हैं तुम तो जानती ही हो शूर आल गिव ये माइफ लाच की अरे ये दूद उबालने का प्रोग्राम कम पनाया है एक फैमिली आई है सुरिया नगर के घर की चाबी दो उनको खर दिवाना ले चाबी तोड़ा समालना हां यां वो सब मैं संभाल लोंगा खीक है बाई जल्दी से मोरत निकाल के दूद उबालने के रिस्म कर लो कि कौन हो तुम नहीं वो सुना है इस घर के लिए सिक्यारिटी गाड़ चाहिए इसके लिए मैं देख रहा था क्या उस घर में अरे उस घर में कोई रहता ही नहीं तो सिक्यारिटी की क्या ज़रूरत इस बिल्दिंग में किसी घर के लिए बोला था अब काउन सा घर है यह तो मुझे नहीं बता किसी ने गलत बोला होगा चलो निकलो यहां से ठीक है ठीक है ओक्योगे कि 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 वो इस अज रात को में मा के पास रुकने वाली हूं यह कौन सी नहीं आदल थे तुमारी नित्या की तब्या ठीक नहीं वो आज रात हहीं आएगी एक माहा के पास कोई तो होना चाहीए ना वन सेकंद वन सेकंद वन सेकंद हा कल फाइव उकलाच फाइव तो शिक्स रहेगा तो बेटा रहे ओके हाग हम लोग पहुच गे फ्लाइट टाम पे थी एक मिनट माली तुमसे मिलने कोई आया है बेटा हेई शीबा अरे मैं मुंबई नहीं गई अंकल और आंटी अचानक ही यहां आ गए उपर का रूम फ्री कर दिया है तुम वहां काम कर सकती हो ठीक है ना इस ओके कोई साइलेंट चगा होगी तो बेटर है कोई बात नहीं मैं फिर कभी देख लूँगी ओके बाई अबए और लोग्वार आ जो अप्री कर दो। हलो हलो मैम कबसे तुम्हारा फोर नॉट रिचिवल आ रहा है एक चुरी मैम मैं जहां पढ़ता वहां पर सिगनल नहीं मिल रहा था एनिवे टिनर कंफर्म है न आपके फ्रेंट के घर पर ही हमें मिलना है न वो मुंबई नहीं गई यही पर है टिनर वहां नहीं है मैंने दू मैं उस्ते घर का एड्रेस लिखा था ना ठीक है मैं दूसरे एड्रेस बताती हूं नोट कर लो एक मिनिट नमबर 19 मलर तिरू सूर्या नगर तिरूवानी देस बचे की बात वहां जाना और दर्वाजे की बेल मत दबाना आकर मुझे कॉल करना ठीक है ओके हां और एक बात आते समय बाइक पर मत आना वो बाइक की आवाज आएगी ओके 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 हलो मैडम नित्या कहा है तू मा को देखने के लिए घर पर जाने नहीं तुम मत आना आज मैं मैं मा के पास रुकूंगी शीवा तूम इस वक्तिया है हां बेटी हां वो मेरे पुराने फोटोज है ना उन्हें सब रियरेंज करना है जेम्स को बता कर आई हूं तुम रेस्ट करना मैं उपर ही हूं कुछ चाहिए हो तो बुलाना ठीक है हुआ हुआ है हुआ हाँ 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 है हाँ है हाँ है हाँ है हाँ तो अब अब्सक्राइब मैं एक बात बता देता हूं आपको पुलिस से आपको डरने की ज़ुरत नहीं है मैं सच कहूं तो मैं आपके खर पे चोरी करने आया था लेकिन आप डरिये मत मैं आपको कुछ नहीं करूँगा मैं कोई चोर नहीं हो लेकिन हालात ऐसे हैं कि मुझे चोर बनना पड़ा लेकिन भगवान की बड़ी कृपा थी जो मैं आपके घर पहुंच किया अगर मैं नहीं पोलीस मैडम डरना मत अगर पोलीस वाल आपसे पूछे ना तो आप गहना कि मैं फिल्म देखने जा रही हूँ हुँरع जाओ कौं सी फिल्म कौंसे थियटर में ये भी तो पूछो तो दुरुश्र का नामपिछ sağ तो बोला सत्यम सत्यम ठीटर हाँ कहां जा रही हो ओ da का कॉंसे फिल्म देखने सरण पॉंसे फिल्म द्रिश्यम किस थेटर में? सत्यम ठीक है जाओ वो द्रिश्यम फिल्म दखने जा रही है सर द्रिश्यम में अजे देवगन खुद मडर करता है और लाश को छुपा कर पुलिस वालों को गुमाता है सर लेकिन वोगत तो फिल्मों में होता है हमारे साथ थोड़ी होगा यह कौंसी जगा है रोकी यह बाड़ी रोकी मैडम आप दस मिनिट यही रोकी है मैं चाके आता हूँ कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो यही है अजय को एक जाए तरक उब टूछ एग के दूगा है लुप हर फी जाए सकती है खर टूप हर पूँ़ खर पहर फिर खो हर नाए खर दो कि दू़ ख़ी को एडिया तर रसंड़ मैं हो सबते है अजय को एकक पूब बसाए खर बसे खर खले हो मेडम सब कुछ ठीक ठाक कर दिया है यह लास्ट में कैसेट बचा है तो मैं आपके सामने यह तोड़ देता हूं अब आप टेंशन मत लीचिए बेफिक्र होकर घर जाए मैं अपना बैग ले लेता हूं अब आप जा सकती है अब आप कि अब आप कि वाay आप पड़ख। प्रुब प्रुब भुब ख्रुब धने कैने कि लिएफ। वो कुष्णिन झाल प्रुब कि लिएळब कि लिए Door कि यहां क्या कर रहा है तो साइको किलर को अकेले जागर पकड़ने का अगर उस पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया तो एक्रिमेंट के मताबि़ दो में जाकर सो गया होगा उसके बारे में तुसका केरक्ट घरसाता रहा है मुझे तो तेरे उपरी डाउट हो रहा है सच बतादे कहीं तूँ साइक अला देखा जो भी मन में आये पैसलिकल्स समें तक उसाइकों ब्रखना को पकड़ के दम लूब यह तो वह रहेगा या ना फिर मैं पास में जो विश्णु एयर जी रहते थे उनको किसी ने मार दिया है हम सबको ऐसा लगता है कि ये काम साइको किलर का ही होगा पुलिस को इंफर्म कर दिया है अब हम घर-घर में जाकर सबको होश्यार कर रहे हैं समल कर रहे हैं सेशा साके तो सक्राइब को ही बता देना गार कि आसे स्वस्यल्स कई खैब होगा लोगए सर्ड़बदी हमार आग जो सब्सक्राइब ना प्राइब कि आरख के लोकी था रहे लोकाग कि आर सर इस आदमी के राइड साइड में गले पेवार किया गया है सर मुझे लगता है ये भी उसी का काम है अरे यार यह मुझे भी पता है बहुत परिशान कर दिया है सर उसने छे महिने में 14 खून किये हैं सर इस बीच रात में कोई भी घूंता हुआ मिले तो उसे अरेस्ट कर लो ओके सर लेकिन ये बात प्रेश्ट तक नहीं जानी चाहिए नहीं सर ये चेंच लगाई तुम्हें अंदर चल के बात करते हैं यहीं बताओ पैर पड़ता हूं तुम्हारे दो दीन का टाइम देदो मैं किसी भी तरह चूड़ा के लाऊंगा ठीक है सिर्फ दो ही दिन का वग दे रही हूं करू कमर मांगा क्या भाई आपको पढ़ना नहीं आता है थीक से पढ़िये ना यह करू क्या है रही करू नहीं भाई गूरू और यह कमर क्या है कुमार अई अई भम अई चने लेकिन यह जा कि नहीं नहीं भाई दो महां तो गया था क्या रहे वहाँ था है यह क्या वेटी लिखा यह तू है क्या आटो मुझे षुप ऍच्रान लीन यह था ऑद्टीरो逞ा द्ह्ट्ट धृब 1ड़ महिने और अब अब तक एक पैसा नहीं दिया देख जा के चप चप उससे पैसे लेले नहीं तो उसकी जैन लेले आपका फोन बज रहा है तू डराता क्यों है रे फोन ही तो बज रहा है ना कान खोल कर सुन ले अब से तेरा पुरा वक्त शुरू तेरा गेम बजाने के लिए चंगल पट्टों से आद्मियों को यहां बुलाया है चंगल पट्टों क्या तू चाइना से आद्मिय बंगा ले मेरा कोई कुछ नहीं कर सकता तुछ तीज रास्ते पर दड़ा दड़ा के नहीं मारा न तो मेरा नाम वेलु नहीं एः जब टू मळली के मामले में सिल्ली की तरह बरताओ किया ना तब यह सोच लिया तुरे को खत्म कर दूंगा चल देखेंगे कौन किसको मारता है कुवीडी करके मेरे को असाता है पूर रख पूर रख तू किदर गया रहे देखता नहीं है इसली लिए कब देखा था उसको है दो हफ्ते सुपर हो गया भाई देखो चिंता करने की बात नहीं है नहीं है तुम्हारा काम हो जागा मैंने बूला गुड मॉर्निंग सर आओ आ इस शहर में जब से तुमने डूटी जाइन की है ना यहां कितने खून हो गए है तुम्हें पता है क्या सर दरसल बात यह है कि प्रेशर मुझसे सा नहीं जा रहा है उपर से मुझे टॉर्सर कर रहे हैं यह बता दो उसे कब तक पकड़ोगे वे आल्मोस्ट गॉट हिम सर क् हम उसके बहुत करीब पहुंच चुके हैं उसे जरूर पकड़ लेंगे उसके करीब पहुंच गए हो और उसको पकड़ भी लोगे यह कहके सारे मामलें पर पानी फिर जाता है यह आई जी कह रहा था कि तुम बहुत इंटेलिजेंट हो किसी भी तरह के क्रिमिनल को बहुत असारी से पकड़ लेते हो यह ऐसा कह रहा था इसलिए तो तुम्हें मुंबई से यहां बुलाया लेकिन तुम काम्याब नहीं हुए मुझे ऐसा लगता है कि तुम किसी चुए को भी नहीं पकड़ पाओगे सर यह के इन कीजे मैं उसे पकड़ लूँगा किसे चुए को सर एविडिन्स पर गौर करने पर पता चलता है कि वो खोनी पचास साल के उपर के बुजर्गों की ही जान ले रहा है अरे इसलिए तो कह रहा हूं मैं कि उसे मेरे घर तक पहुंचने से पहले ही पकड़ लो आपके लिए पुलिस का बंदोबस्त कर दिया है तो तुम यह कहना चाहते हो कि मुझे भी खत्रा है जा कर मूध हो कर आओ दस दिन के अंदर उसे पकड़ के हाजिर करो मैं तुम्हारे पेर पकड़ता हूं भाई युट्स हाँ प्रिया बोलो बेटी ऑफिस में उसका बढ़ताव मैं सह नहीं पा रही हूं आपने कहा था कि आप सम्हाल लेंगे लेकिन लगता है आप तो पूल नहीं नहीं बेटी बूला नहीं हूं इस महने में मैगजिन रिलीज का डेट फिक्स हो गया इस वज़े से थोड़ा ब मैं एक चूहे को नहीं पकड़ सकता मेरे बारे मैं ऐसी बातें कहीं जा रही है इससे अच्छा तो मैं मुंबई में था यहां मैं तुम्हारे लिए आया था बस एक बार वो साइको किलर मेरे हाथ लग जाए तब उसे पता चलेगा कि मैं उससे भी बड़ा साइको हूँ मिनिस्टर के पास जाकर मैंने बोला था सर वी आल्मोस्ट गॉट हिम तो इसका मतलब क्या है हर कोई ये बात अच्छी तरह जानता है इस पुलिस डिपार्टमेंट में मेरे अलावा उस खोनी को और कोई नहीं पकड़ सकता फिर भी मेरे बारे में कहते हैं मैं एक चूहे को पकड़ने लाइक भी नहीं हूँ कुछ देर चुप रहोगे तुम मेरी परेशानी भी समझने की कोशिश करो घर में मम्मी पापा रोज फोन करकर के मुझे टॉचर कर रहे हैं कब शादी करेगी कब शादी करेगी क्या जवाब दू मैं उनको बताओ जब देखो तब सिर्फ अपने काम के बारे में सोचते रहते हो अगर ऐसा ही रहा तो हमारी शादी कब होगी बताओ वहां कहां जा रहे हो बेडरूम में छुप जाओ यह लो यह लो यह लो शूज शीबा क्या हो गया क्या हुआ क्या हुआ कुछ बताए कि भी प्लीज बता जेम्स ने कुछ किया मा की तबिया ठीक नहीं है तो फिर क्या हुआ बता ना प्लीज मुझे से बहुत बेड़ी भूल हो गई है मालेनी यह तो क्या बोल रही है उस दिन जो सेल्समन आया था वही है क्या पागल है क्या तू जेम्स की नफरत की वज़े से मैंने यह किया और वो दूसरा आदमी कौन था पता नहीं उस डेड़ बॉड़ी का क्या किया वो लेकर चला गया वहां से लेकर चला गया पास्ट इस पास्ट जो हो क्या उसे याद करके परेशान मत हो घर जाओ और मैं तरी फ्रेंड हूँ यार मालिनी तू डर मत मैं हूँ ना मैं संभार लोंगी ठीक है सत्या हां कौन था कौन था कौन था फ्रेंड थी क्या हुआ मुझे शॉपिंग के लिए बुला रही थी मैंने मना कर दिया उसे यार मस्त पर फ्यू बैई इतरी सारी फोटो लड़कियों की ज़ राद है कितनी प्योरी है सही है बहुच्छ शोकिन आज़मी लग रहा है इतनी सारी हसीनाओं की तस्वीर है बहुत बड़ा फ्रॉट लगता है अद्वी भाई आप गजा भाई को भुला करके इसके साथ दोस्ती कर दो ना अगर इसके साथ कर लेता तो जेल में सढ रहा होता और तुम लोग बाहर आयाशी करते हैं मेरा मतलब वो नीटा भाई ठी है किया ठीक है यह तो अपने रिये की लगती है मेरे नीचे धाई सा लोग काम करते हैं अब ए ए रुपना ए ए सुन तो ए उस दिन सेक्योरिटी का काम डून रहते हैं यह काम है तुमारे लिए मुझे काम नीचाहिए ज़ो तुम यह ले यह कोई काम नीचाहिए मैं इपना परफेट काम करती हु ना कि बॉस मुझे देखते ही घबर आ जाते हैं अब गुड गुड मार्निंग मैडम बगल की दुकान में जाकर आने में इतना टाइम लगता है तुम्हें चो पगार दिया जाता है वो काम करने के लिए फोन पर बात करने के लिए नहीं त इस घुम्ने बिने नहीं गई थी मैं काम के लिए गई थी मैं बाहर आपको मैं बताती हुआ क्या काम करके आई एक मिनिट भाई साहा आओ आओ वह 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 सेक्योरेटी के लिए आपकुछ चाहिये था ना कोई देखिये में लेकर आई हुए से कैसा रहेगा ये हर्टा कटाल की है ना ये बिल्कुल सही रहेगा सर दिस इस माइ रपोर्ट सा रपोर्ट आइसे ते यार उपी यह चाहिए जाए एक इटसन कैसी टीशर्ट पहन रखी है ऐसी घटिया टीशर्ट तुमारी माई खरीद कर दे सकती है घर में एक इंपोर्टेंट केस्ट आ रहा है और तुम ये ड्रेस पहन कर रहोगे तुम्हें टीशर्ट गिफ्ट किया था वाइट टीशर्ट पर रेट कलर डिजाइन जाओ उसे पहन कर आओ जाओ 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 हाँ हाँ है कि है कि फोर्क नहीं है क्या लाती हूं सहाब जौने कराओ किषस देखो, कौन आने वादा है के क्वेवल शुचे कुटूरीय। ऐलो, इस बेंगा रोग थाकृम है अम्हेव प्रिवाईस, ś파 हाई ह् आपका हाथ इतना काम क्यो रहा है शुगर है लिए अा इसलिब आप मोंबें रहते थि थि नॉपहम बे घ्र भे intriguing के मुंबाई में था यह दो साल शैरों का शैर आमुची मुंबै वैसे आप मुंबई में कहां रहती थिए तниц Jud क्या हुआ इस घर में सब के हाथ कांपते हैं क्या यू मस्ट बीकिट्सन गुट इवनिंग वर्यू इवनिंग इवनिंग हाव यू आम फाइन नाइस टी-शिर्ट नाइस कॉमिनेशन थैंक यू अंकल मम्मी ने गिफ्ट दिया है सुपर सेलेक्शन से पता चलता है आप मुंबई रह चुकी हैं मैंने आपको टी-वी में देखा है अंकल ओ रेली चलो कम से कम इस घर में एक का तो हाथ नहीं कांप रहा है शेल्वे स्टार्ट या शूर और सत्या साइको किलर केस कहां तक पहुँचा पकड़ा गया नहीं अभी कहा है यार डे नाइट उसी केस में तो लगा हूँ मिनिस्टर लेवल से प्रेशर है मुझ पर वो बुजरू लोगों को ढून कर मारता है ऐसा सुनाए मैंने दरसल वो गुड नाइट किटसन गुड नाइट अंकल क्यूट बॉइ यार मेरी समझ में एक बात नहीं आती है बहुत से लोग अपने घर जमीन बेज कर किसी भी तरह अपने बच्चों को पढ़ाने में काम्याब होते हैं फिर यूके और यूएसे में बेज कर काम पे लग लेकिन अपने घर पर एक सिक्यूर्टी को तो छोड़ कर जाओ अगर ऐसे ही सब कुछ चलता रहा तो खूनी तो पैदा होते ही रहेंगे ना जैसा तुम कह रहे हो उसके अनुसार जिनके बच्चे फॉरें में उनी के घर खून हो रहे हैं अब तक तेरा खून हो चुके हैं इतना ही नहीं एक आदमी मिसिंग भी है इंक्वाइरी करने पर पता चला है कि तेरा लोगों में से बारा लोगों के बच्चे फॉरें में काम करते हैं सो जो खून कर रहे हैं वो जान पहचान वाले हैं अरे बस करो यार यह मता शादी कब करने माला है मेरी शादी हो इससे पहले यह प्रेस वाले मेरी शादी करवा देंगे यह देखो एक पुलिस रक्षक के लिए भी एक रक्षक जरूरी है इस राइटर में रिपोर्टर के साथ तुम्हें जोड दिया है अगर तुम इसे जवाब देना चाहते हो तो जल्दी इसे शादी कर लो केस सॉल होते ही स सबसे पहले शादी करूँगा बताया नहीं लड़की कौन है इसी जर्नलिस्टों शादी करने वाला है क्या मैं जो काम कर रहा हूं उसके लिए जर्नलिस्ट ही अच्छी रहेगी मैं क्या कर सकती हूं तुम नहीं जानते I will ruin your life मैं जो काम कर रहा हूं उसके लिए जर्नलिस्ट ही अच्छी रहेगी हेलो हेई विर अर्यू तुमसे बहुत जल्दी मिलना चाहता हूं पुलिस से शादी करने वाली हो तुम्हें यह बात कैसे पता सत्या जेम्स के फ्रेंड है वो कल घर पर आये थे जेम्स और सत्या यह कैसे हो सकता है वो तो पता नहीं लेकिन तुम भी मेरी तरह जहलने वाल हो यह क्या बोल रही हो जेम्स का दोस्त कैसा होगा नहीं चीची सत्या तो बहुत अच्छा इंसान है अच्छा है तो अच्छी बात है लेकिन मुझे यह शादी बिलकुल मन्सूर नहीं है अपने जिंदगी को किसी और के हवाले क्यों करना ऐसा है तुम कहा करती थी ना हाँ किशोर शेटी राइक? यह बात सत्या को पता है अगर पता चला तो क्या करोगी? सत्या को यह पता चलेगा ही नहीं और वैसे भी किशोर और मेरे रिलेशन का कोई एविदएन्स ही नहीं है क्यूं तुम्हारे बारे में सत्या को बोल दूंगी इसलिए तुम्हें दर लग रहा है कॉम ओन यूर मैं बेस्ट फ्रेंड आइनू यू इल किल यूरसेल्फ बच निवर बिट्रे मी सही कहा तुम्हें तुम बेफिक्र रहो क्योंकि तुम्हें जो राज मुझे बताय था वो हमारे अलावा किसी को पता भी नहीं चलेगा रिलाक्स डॉंट वरी आपके यूर्ट वरी फ्रीर दॉक्ट्र वरी बाइदवे मैंने जो दवाईयां दी है टाइम टू टाइम लेना देट इस मोस्ट इंपोर्टेंट ओके बाइए कौन हो तुम्हारा अपटमेंट है क्या सिधे अंदर आगे वो जो जा रहा है वो जैम्स थॉमस है ना उनको क्या हुआ है हलु वह मेरा पेशंट है मैं तुम्हें उसके बारे में क्यों बताऊँ नहीं सर पचीस सालों मेरा दोस्त है यदर कुछिमों से बात नहीं कर रहा है वो पता नहीं क्या हो गया है यसे लिए जानना चाता था जब दो टेंशन मेंते रहे था इसलिया आप बेठ यह हम उसे क वहां जो मार खाया था उसके बाद फिर वो वो बचा कैसे हैं तुम कह रहे हो कि तुम उसके पचीस साल पुराने दोस्त हो तुम्हें नहीं पता है चाहे कितना भी करीबी फ्रेंड हो उसके पॉस्टनल में एंटरफेर नहीं कर सकते हैं बच्चा पैदा होनी के बाद ही ऐसा हुआ है बेचारा बहुत सीजा साथा है यार तेल मी फरस्ट यार नो तेल मी यार हां हलो तुम अपने आपको समझती क्या हो इस महीने तुमने कितना खर्च किया है तुम्हें कुछ पता है नमस्ते साथ जी मेरा नाम भासकर है एक दूसरा नाम भी है मेरा आसित करने वाला भासकर अपनी बीवी के सामने दिखावा करने के लिए तुम्हें मेरी बेटी ही मिली है क्या खबरदार तुम अपनी बीवी और बच्चे की वज़े से बच गया है इस्जत से रहना सीख लो नहीं तो अगर मैं चाहू तो तुम्हारी बहिस्जत है ना जला कर भासम कर दो क्या कहा अपने सच मता है और क्या अब बहुत हो चुगा सप्ट्या आइधर यू लीव मी और यू मैरी मी मालेनी क्यों इस बारे में बार बार जिक्र करती रहती हो मैंने तुमसे कहा ना कि हम आराम से शादी करेंगे आराम से और किंगा आराम से तीन महीने या छे महीने या एक साल के बाद कोई को जेट बता दो मुझे पेपर में लिखे गॉसिप की वज़े से तुम इत्ता परेशान हो रही हो और खुद को बहुत बड़ा जनलिस्ट कहती हो एक बात सुन लो माली जब तक ये केस सॉल्व नहीं होता मैं शादी के बारे में सोच भी नहीं सकता और इस केस को सॉल्व करने के लिए मुझे साइ झाल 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 करीक नशीच विग्ट्वी काम दंदा कैसा चल रहा है बस चल रहा है और कोई खास बात आग्या मैं कोई खास बात नहीं नहीं है वैपूच्ण लिखें लिया भाई जब लोगा थाफ़ता हजार उपया दे दूगा आपको अरे मैं इसके लिए थोड़ी पूछ रहा हूं यह जो यहां क्या कर रहे हो चोरी करने आया हो क्या इस पुतले को तोड़ कर यहां किसे रखा है मैडम ने कितना महेंगा खरीदा था और तुमने इससे तोड़ दिया इस घर में मैं तुम्हें लेकर आई हूँ इसने यहां सरा सम्मल करी रहना मैडम शीबा कहा है अभी तक आई नहीं मैडम आप आईए ना अंदर बैठ जाईए ओके अंटी कैसी है आप हाई अजानक केसे पास में काम से आई थी तो मैंने सोच आंटी से मिलती चलू गुड मॉर्णिंग मैडम हम ठीक है यह कौन है सेक्योरिटी तुम्हें बताया था ना उस राद यह आया था हे तुम्हें पागल कुट्टे ने काटा है क्या कुछ तो सोचा करो तुमने इसे ही काम पर तख लिया मुझे इस पर पूरा भुरोसा है समझा कर कोई फाइदा भी तो नहीं है थे माली नहीं भार में जाओ तुम क्यों मैडम आज फोन पर बात नहीं कर रही हो उपर आजाओ हां हां मैडम क्यों मैडम जल्दी आना हां विक्ट्री जी मैडम ये लो तुम्हारा पगार थेंक्स मैडम कि अएक और बात हहां येलू इतने पेसे किसके लिए तुम्हारे लिए है मैडम सच के बारे में मैं किसीtechn qualc़ भरोसा है इसलिए तुम हीन करजा है रख लो ए चोक्रे विक्ट्री के पास जा खत्म कर दे ठीक है भाई आओ प्यारी चोटी बैच्ची मैं तुम्हें दिखाता हूं आगे देखता हूं यहीं कहीं होनी चाहिए इंडिकेशन प्रॉपर्टी खाली पड़ी है यह उनिस नंबर किदर है किदर है यहीं तो बताया था शायद यह है यह है यह है नहीं यह नहीं है किदर है फिर यहीं तो मिल गई मिल गई उनिस नंबर कार तो बहुत बड़ा है पार्टी बहुत बड़ी लगती है के मेडम चपी यह इधर क्या कर रहा है हाँ तुम्हे बात बतानी थी आज रात नित्या यहां निहीं रुकेगी तुम्हें रुकना हो T तु इधर क्या कर रहे है भाई मैं यही काम करता हूँ अभी जो गई वो यही है ना हाँ भाई है पटने वाली है क्या है भाई भाई आई अभाई यही है वै अभाई द्ना अभाई गॉण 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 कर दो और और आर। यह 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 जह एम पं आडер प्रीँ क्यों एई क्या रहे उनको मुझे पैसे देने थे जो हुआ तुने देखा क्या नहीं भाई नहीं पैसे की ज़रूरत नहीं है निकल ले यहां से ठीक है भाई एई तेरा फैमिली है ना आपन वाच करेगा कर दो कर दो कर दो किसी ने देखा गया तो इस ताज पर चला किसी ने नहीं देखा है जरा चैनल नाइन को प्राओ आपको बुला रहे हैं कि मारीनी दुसरा प्रोग्राम कर रही है सर परशुपती तुम सब्सक्राइब कर रहे हैं सर इस हून के पीछे वज़ा क्या है बता सकते हैं कि मामें जाकिया तुम चलों और कितना टाइम लगेंगा अधा लगेंगा साब यार कबसी अधा गंटा अधा गंटा बोल रहें सच बताना तुझे पंचर बनाने आता है कि नहीं है सार मैंने बीम एंजिनरिंग किया घर के क्या फायदा अभी तक एक नट भी नहीं खोल प कम से कम टाइंग पर पहुंच तो जाता है कि सिर्फ तुम्हारा ही परिवार है क्या मेरा नहीं है कितनी देर वेट किया मैंने येलो अरे ये फोन क्यों नहीं उठा रहा है उससे पता तो नहीं चल गया कि मैं यहां की नोक्रानी हूं अरे बाप्रे कौन है मैं हूं माजी व कर दो कर कर दो कर दो कर दो कर。 एक बात सुन लो मालनी, जब तक ये केस सौर्म नहीं होता, मैं शादी के बारे में सोच भी नहीं सकता मैं दूसर रिपोर्टर से नजर नहीं मिला पाती, जहां भी जाते हो सब मेरी बेशती करते हैं पेपर में लिखे गॉसिप की वज़े से तुम इतना परेशान हो रही हो मैं जहां भी जाती हूँ, सब मुझसे कहते हैं कि मैं डीसी की गर्फ्रेंड हूँ अगर तुम्हें शादी की इतनी ही जल्दी है, तो तुम खुद उस साइको किलर को पकड़ो फिर हम दुनों उसको पुलिस के आवाले कर देंगे और सजा दिलवा कर शादी कर लेंगे उस डेट बाड़ी का क्या किया? वो लेकर चला गया वहां से लेकर चला गया और वो दूसरा कॉन है गुड मॉनिंग मेडम तु ये बात किसी को बताएगी नहीं न मैं तेरी फ्रेंड हूँ यार और इस केस को सॉल्व करने के लिए मुझे साइको किलर को पकड़ना ही हूँ पटिनम पाकम पॉलिस टेशन हाँ जी बोलिए आप जी साइको किलर को डून रहा है उसके बारे में मैं को जान खो क्या कर रहे हो जल्दी चलो न कर्देश अजब कर्देश में वित्री कौन है मिका कौन है कौन है कौन है मैं वित्री आप गपराये मन वित्री अरे करते है सर यहाँ कोई बुज़र्ग वरत रहती है क्या पासवाले घर में हां सर सालों से वह यही रहती है बुज़र्ग वरत है हम अकेले है क्या जी सर, कम से कम एक सिक्यूर्टी तो होना चाहिए क्या हुआ मालनी कुछ नहीं तुम टेंशन में हो क्या वो एक अन्नोन कॉल आया था वहां जाकर देखा तो कुछ भी नहीं मिला बोलो सत्या एक मिनिट सत्या एक मिनिट बोलो परशुपती कहां कभी मालनी वे गॉड़ दख्किलर शादी के लिए तैयार हो जाओ बाद में कॉल करता हूं अर्ष पुलिस स्टेशन योटन लेकर जल्दी चलो थांक गॉड सारी शीवा सारी आउ सारी अर्ष पर्ष भी जाना एल्ड अर्ष एलो मेडम वेक्ट्री एलो सर् क्या हो गया इतनी रात को तुछ जेनने शहर में कई महीनों से एक साइको किलर बुजर्द लोगों को पकर के उनका खून कर रहा था उस साइको किलर को पुलिस ने कल रात अरेस्ट कर लिया और इस केस को सॉल्व कर दिया है पिछले तेरा खून के घटना स्थाल पर जो फिंगर प्रिंस मिले हैं और जो एविदेंस मिले हैं उन दोनों को चलो आजाओ चलो सर नमस्कार सर यही है वो तुम्हारा नाम क्या है विक्ट्री सर घर का है यही है सर भारती नगर ठीक है तुम लोगों को अंदर डालती है यह पैसे के बारे में क्यों पूछ रहा है चलिए सर अ कर दो कर दूंगा इसने पैसे के बना कर दिया मेरे साथ जाने के लिए भी मना कर दिया इसने बहुत अच्छा लड़का है बहुत तकलिफ उठाएगा कुल साहिक पकडा क्ला ना इसलिए मुझे नहीं पता मेरी आंके बं थी साइको किलोर को पकड़ कर पुलिस के हवाले मैंने की कर लिया हकवा के क्यों बोल रहा है बार-बार ब्रेक लगाने क्या थे क्या थे क्या ना गाली ठीक से चलानी पाते जबान चलाते हैं जिस पुलिस टीम ने साइको किलर को पकड़ा है उस टीम के मिस्टर पशुपती हमारे साथ है चलिए उनसे पूछते हैं इस बारे में से अपने कबजे में कर लिया हम इसे पकड़ने के बहुत करीब पहुच चुके थे जब तुरुवानी के घर में घुसने की कोशिश कर रहा था तो उसी समय हमारे टीसी सत्या सर अपनी जान की परवाह किये बगएर उसको पकड़ लिये उसके साथ काफी देगर तक फाइट कि करना कि सीक्रेट ऑप्रेशन है क्रिमिनल को पकड़ना मुश्किल नहीं होता सर लेकिन अगर बात बाहर आती तो लीक हो जाती है जो भी हो मुंबई से जिस काम के लिए बुलाया था तुमने काम पूरा कर दिया अब तो मुझे भी तुमारे लिए कुछ करना चाहिए मुझ कि ऐसे क्या देख रहा है तेरे पास और तीन मेने है ना संभाल ले साइबो किलर से टीसी सत्या के पुछताच करने पर उसने बताया कि आज वहीनी पहले उसने जिसका खून किया था वो 22 साल का एक नौजवान था और वो कच्छे के धेर में पढ़ा गया था आगे की जानकारी के लिए टीसी से पुछताच करने के लिए पल्ली करने कच्छे के धेर के बात हम जा रहे हैं ते котором को बहां अपने साथ कि आरहे हैं के शिज़ा है ना गारई के लिए हमारे साथ नेज चैनल से चुड़े रहे है कामरामैन सुन्दर के साथ माले नी6 रेड़ी चले तेरे दो लाक रुपए वो तो गया है अरे मेरी क्या बात वो तो किसी को नहीं मिला कोई क्या कर लेगा एई राउडी हम लोग है शेहर में नेया राउडी कहां से आया अप उनके शेहर में क्या हो रही जानने के लिए बस न्यूस देखो तावदा सुबर के बताविक कर राद साइको किलर को पकड़ने वाले अथिकारी डी सी सत्या थे और आज वो उस साइको किलर को पल्ली करने कच्रे के धेर के पास लेकर आये साइको किलर ने जिस कच्रे में लाश को फेगा था उस कच्रे के पास दी सी सत्या को एक क्लू मिला है और उसी कच्रे के धेर में एक और लाश मिली है जब मैं धराया तो मैंने देखा कि यहां पर यह बहुत बात आ रहे थी तो एई यह तो दीपक भाई है सच में मुझे पता नहीं था कि ऐसा कुछ होगा मैडम उन्हें सिर्फ एक लाश में जानका देवी थी अंदर मां है ना मेडम जब भी मैं तकलिफ में था तब आपने पैसे दे कर मेरी मदद की आज मेरा जो कुछ भी अच्छा है वो सब आप ही की वज़े से मेडम आप चिंता मत कीजिए मेडम मैं जेल चला जाओंगा मेरी मां और मेरी बीवी मित्रा को आप संभल लीजी पल्ली करण में दो लाश मिलने की वज़े से पूरा शहर शौक में है जो लाशे मिली है वो किसकी लाशे है उसका नाम क्या है इसके जानकारी बस थोड़ी दर में डूपिटी कमिंशनल बीसी सत्या देने वाले हैं अब उस लाशों के बारे में सबको सब कुछ पता चल जा हाली में जो बाडी मिली है उसमें से एक तुकमा में जो डबल मर्डर हुआ था उसमें से एक बाईस साल के लड़के की लाश है ये लड़का उस खून को रोकने की कोशिश कर रहा था जिस वज़े से इसने उसको बेरहमी से मार डाला और ये जो दूसरी लाश है वो उसकी ह जिसकी गाड़ी में ये लिफ्ट मांग कर जा रहा था जब ये उस लाश को कच्रे के धेर पर फेंकने गया तो उसके खून का धबा उसके शर्ट पर लग गया और जब गाड़ी वाले ने खून के धब्बे के बारे में पूछा तो इसने भी उसे पत्थर से मार दिया सिर्फ इतना ही नहीं तिरुवानी में जो मडर हुआ यानि बिल्डर समुद्रन का भी खून इसी ने ही किया है यानि अब तक जो 17 खून हुए हैं वो इसे ने किया है ये बात ये कबूल कर चुका है तैंक्यू अब उर के बड़े भाई को और टीपक को इसी साइकोख गिलर ने मा रहा है सुलिशन तक पहुचे उसके पहले समुद्रन का इसने खून किया वो ये नहीं है सर्वो कोई दूसरा गैंगा है और जो दूसरी बॉड़ी मिली है उसका खून भी इसी ने किया होगा सर आइसा है क्या तो मैं प्रेस में ये कहकर आ जाता हूं कि जो मैंने कहा वो सही नहीं है तुम फाइल लेकर सफाई देते रहे ना अरे भाई वो जेल के अंदर पी एचडी थोड़ी करने वाला है जब उसने इतने खून किया है तो यह भी उसी किसर रहने दो ना तैडी मुझे चोकलेट चाहिए है जब देखो केक और चोकलेट है वो सब यहाँ पर नहीं मिलेगा यहां से थोड़ी दूर जाएंगे तो कॉफी शोप है वहाँ पर मिलेगा यह सब तुम्हें कैसे पता है कैसे पता चलो दिलाता हूं प्रणा प्राओ है लएल्ग थो सब्ड़ जाएंगे और नहीं मिलेगा थैए ब हम्यासाँ ON one black forest, one tea, sugar fiend anything else sir? नेवर्ष excuse me washroom? left corner sir okay अंकर को congrats for the thank you got something for you for me? I have a gift for you what is it? शीबा? इसे मेरे पास ही रहने दो ये मेरा most valuable personal collection है हेई शीबा, ये सब क्या है मैंने कहा था ना वो बात मैं सत्या को कभी नहीं बताऊँगी तुम मेरे साथ विश्वास खात मत करना और मैं तुम्हारे साथ नहीं करूंगी मुझ पर यकीन करो एक औरत के अंदर जो रहस्य है वो बाहर ना आए उसे एक औरत ही रोक सकती है